बाई और बेनों, सपा हो, बचपा हो, कॉंग्रेस हो, बौंस बाद और प्रस्ताचार के लिए इनका समर्पान एक जैसा ही है। लेकिन इन्हें अंदाजा नहीं था कि 2014 में देश की जंता इन सब के उपर उठकार इस चौकिदार को बिठा देगी। बीते पाँच वर्ष में आपके इस चौकिदार ने इनकी सारी पोलपत्ती खोल दिया। काले धान और द्रस्ताचार के खिलाब जो कारवाई बाजब एंडिये सरकार ने की है। उसकी बज़र से इन सभी लोगों ने अपना एक ही एजंडा बना लिया है कि मोदी को राष्टे से हताओ। और कुछ लोग तो मोदी को राष्टे से हताने के लिए पाकिस्तान की मदर लेने गए थे। साथियों आप याद करिए पहले कोई नमबर दो की कमाता था तो पैसे खपाता कहां था? किसी फर्जी नाम से ड्राइवर के नाम पर किसी फर्जी नाम से गर के कर्मचारी के नाम पर वो रिष्टेदार जो पैदाई नहीं हुआ उसके नाम पर पैसे वो रिष्टेदार जो दसकों पहले स्वर्ग सिधार गया उसके नाम पर पैसे मुझे इनका खेल मालूम था इसलिए जो बेनामी संपति कानौन 28-28-28 हुआ था उसे मैंने संसद में पास कराया और देश बर में लागो कर दिया साथ योब तक ऐसी लगभग दो हजार बड़ी बड़ी बेनामी संपतिया हमारी सरकार जप्त कर चुकी है और इनकी किमात हजारों करोड रुपिये में है अब आप मुझे बताईए जिसका आलिसान बंगला जप्त हुआ जिसकी लाखों की गाड़ी जप्त हुई जिसकी बेनामी जमीने जप्त हुई क्या वो मुझे छोड़ेगा क्या मुझे छोड़ेगा क्या वो मुझे खतम करने के लिए हर कोशिच करेगा ना मुझे हटाने की हर कोशिच करेगा ना करेगा गर नहीं करेगा दिन रात एक करेगा गर नहीं करेगा अगर उसको दिन्राथ मेरे नाम की गालिया देगा अगर नहीं देगा देगा अगर नहीं देगा लेकिन यह मोदी है यह गरीवों के साथ खड़ा है यह न्याए के खिलाब खड़ा है आपके आशिरवाद से यह किसी के दबाव में नहीं आने वाला और नहीं कभी मैं डरता हूँ साथियों यह लोग लाक दबाव बनाते रह गए लेकिन मैंने करीब साड़े तीन लाक फर्जी कम्पनियों को एक जटबेके में ताला लगा दिया आप सुन करके हरान हो जाएंगे पान की गुम्टी जितनी जगें में यह लोग सो सो कम्पनियां चलाते थे अर्बो खर्बों की हेराफेरी करते थे यह कम्पनियां क्या थी यह काले धन की मशीन थी मोदी ने इस मशीन को ही बंद नहीं किया काले धन की जो टंकी थी उसकी टोटी को ही सिल कर दिया कि झालते प्टे हुआने चलाते प्रबों की जिके वादा फ्रे दे हैं